नमस्कार स्वागत है आपका उत्राखन दिन भर में आये डालते हैं राज्य की प्रमुख खबरों पर एक नजर मुख्य मंतरी हरीश रावत ने परदान मंतरी नरेंदर मूदी को पतल लिखर जूली फैलाई है इसमें रावत ने पियम से आर्थिक जहायता के लिए अनुरोध किया है मुख्य मंतरी हरीश रावत ने परदान मंतरी नरेंदर मूदी को पतल लिखर उत्राखन पुने निर्मान और पुने विकास के लिए 323 करोड 78 लाग और 763 करोड 23 लाग रुपे सीग्र अवमुक्त करने का नुरोध किया है रुड़की में खनन माफियाओं के होसले इतने बुलन हैं कि वो नदियों के सासाथ अब नहरों को भी अपना निशाना बनाने लगे हैं सूचना मिलने पर रुड़की तैसिल पशासन ने गंग नहर से खनन सामरी भरते समय एक दरजन ट्रेक्टर वर ट्रॉलियों को सीज कर दिया है आज चमपावत के गल्ला विक्रेताओं ने गौरल चोड मैदान में सांकिती परदशन की आपरदशन कर रहे हैं विक्रेताओं का कहना है कि राशन के गोधा में धर्म कांटा ना होने से दिकतों का सामना करना पर रहा है मसूरी में भाचपा के पूर्व पालिका अध्यक्ष ओपी उनियाल ने बैठा कविजित की जिसमें उन्होंने नगरपालिका में फैली हुई अनिमियत ताओं और भरस्ताचार के बारे में वार्ता की तो मेरा तो ये कहना आवाने मुखमंतरी जिसे भी अंडूध है और मुखे सची जिसे कि जो ये नगरपाली का मसूरी में जो घुटाले हुए हैं जितने भी ये घुटाले हैं इनकी जांच होनी चीए निस्पत से जांच होनी चाहिए राजे सरकार द्वारा पहली बार देरादून के किरिल्डा हॉल में पैरा लंपिक स्टेट लेवल गेम सायजित किये जा रहे हैं जिसमें 21 प्लेयर्स हैं जो की हाथ पैर से विकलांग है तो ये थी उत्राखन के परमुक खबरे इन दमाम खबरों को आप देख सकते हैं देवभूमी नियूस डॉट कॉम पर